नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आपके स्वागत है। आज मैं बात करने वाला हूँ Union Bank of India के बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में कैसे पैसे भेजना है। तो अगर आपके पास भी Union Bank of India में बैंक अकाउंट है, अगर आप चाहते हो Union Bank of India के बैंक अकाउंट से दूसरे बैंक अकाउंट में पैसे भेजना है, चाहे यहाँ पर union bank to union bank में हो, चाहे यहाँ पर union bank to ICICI bank, SBI bank, मतलब दूसरे बैंक में पैसे भेजना हो, तो यहाँ पर बहुत ही आसान तरीके से पैसे भेज सकते हो, वो भी मोबाइल बैंकिंग के थ्रू। तो अगर आपके पास Union Bank के मोबाइल बैंकिंग नहीं है, इस वाले वीडियो के नीचे मैंने इसका लिंक दे रखा हूँ, क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पर रजिस्टर कर लेना है। रजिस्टर करने में अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है उसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा हूँ, तो सारे लिंक आपको इस वाले वीडियो के नीचे मिल जाएगा। अब रजिस्टर होने के बाद आपको यहाँ पर लॉगिन दिखाई देगा। लॉगिन के ऊपर क्लिक करके जो भी आपने फोर डिजिट का लॉगिन पिन सेट किया है वही पिन आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। अब पिन फिलअप करने के बाद आपके यहाँ पर मोबाइल बैंकिंग लॉगिन हो जाएगा, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब फंड ट्रांसफर करने के लिए आपको बिल्कुल नीचे की तरफ आना है। आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा फंड ट्रांसफर, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर विदाउट बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड करके भी पैसे भेज सकते हो। अगर आप चाहते हो बेनिफिशियरी डिटेल्स को ऐड करके पैसे भेजना है तो भी यहाँ पर आप पैसे भेज सकते हो। फर्स्ट टाइम आप यहाँ पर देख सकते हो हमारे यहाँ पर कोई भी बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड नहीं है। यहाँ पर इसी तरीके से नो बेनिफिशियरी लिंक दिखाई दे रहा है। तो क्या करना है, यहाँ पर मैं ओके करके इस वाले पेज पर आ जाता हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा पे ट्रांसफर। अगर आप चाहते हो बेनिफिशियरी डिटेल्स को ऐड करके पैसे भेजना है तो आपको यहाँ पर पे ट्रांसफर के ऊपर रहने देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा मैनेज पे, इसी के ऊपर क्लिक करके बेनिफिशियरी डिटेल्स को ऐड करके पैसे भेज सकते हो। मैंने यहाँ पर जो प्रोसेस बताने वाला हूँ विदाउट बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड करके पैसे कैसे भेजना है, इसके लिए आपको यहाँ पर दिखाई देगा क्विक ट्रांसफर। तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा ट्रांसफर टू, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो union bank to union bank में पैसे भेजना है तो आपको यहाँ पर इसी के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप चाहते हो Union Bank of India के बैंक अकाउंट से एसबीआई बैंक हो, चाहे यहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक हो, मतलब दूसरे बैंक में पैसे भेजना है तो आपको यहाँ पर आधार बैंक अकाउंट दिखाई देगा, इसी के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट जिसको भी आप पैसे भेजने चाहते हो उसी का नाम आपको यहाँ पर फिलअप करना है। उसका जो भी बैंक अकाउंट नंबर है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा री एंटर अकाउंट नंबर, तो आपको क्या करना है, यहाँ पर आपने जो भी bank account number fill up किया है सेम बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा आईएफएससी कोड, तो क्या करना है, जो भी ग्यारह डिजिट का आईएफएससी कोड है बेनिफिशियरी के, वही आईएफएससी कोड आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। आईएफएससी कोड फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर दिखाई देगा अकाउंट टाइप, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। बेनिफिशियरी के अगर सेविंग्स अकाउंट है सेविंग्स के ऊपर क्लिक करना है, अगर करेंट अकाउंट होगा तो करेंट अकाउंट के ऊपर क्लिक करना है। मैंने यहाँ पर सेविंग्स अकाउंट के ऊपर क्लिक कर चुका हूँ। नेक्स्ट आपको यहाँ पर अमाउंट फिलअप करने का ऑप्शन दिखाई देगा, तो अपने हिसाब से आपको यहाँ पर अमाउंट फिलअप करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा एंटर रिमार्क, तो यहाँ पर रिमार्क में शॉर्ट नेम आपको यहाँ पर फिलअप कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा सिलेक्ट रिमार्क, तो क्या करना है, इसी के ऊपर क्लिक करना है। अपने हिसाब से आपको यहाँ पर चूज कर लेना है, कोई भी यहाँ पर आप चूज कर सकते हो। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दो ऑप्शन दिखाई देगा, जैसे कि I M P S N F T।
अगर आप एनईएफटी के ऊपर क्लिक करते हो यहाँ पर ट्रांसफर होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा। अगर आप आईएमपीएस के ऊपर क्लिक करते हो दूसरे बैंक अकाउंट में तुरंत पैसे पहुंच जाएगा। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्लीज सिलेक्ट, तो क्या करना है इसी के ऊपर क्लिक करना है। अपने बैंक अकाउंट नंबर आपको यहाँ पर चूज करना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्रोसीड, तो क्या करना है प्रोसीड के ऊपर क्लिक कर देना है। जो भी आपने डिटेल्स फिलअप किया है वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, आपको यहाँ पर एक बार चेक करना है और आपको यहाँ पर कन्फर्म के ऊपर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट आपको यहाँ पर आपने जो भी ट्रांजेक्शन पिन सेट किया था मोबाइल बैंकिंग को एक्टिवेट करने के टाइम पे, वही ट्रांजेक्शन पिन आपको यहाँ पर फिलअप करना है। अब ट्रांजेक्शन पिन फिलअप करने के बाद आपको यहाँ पर सबमिट दिखाई देगा, सबमिट के ऊपर क्लिक कर देना है। अब सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हो बैंक की तरफ से हमारे यहाँ पर एसएमएस आ चुका है, जैसे कि आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और यहाँ पर हमारे ट्रांजेक्शन सक्सेसफुल भी हो चुका है। तो अगर आप भी चाहते हो विदाउट बेनिफिशियरी डिटेल्स ऐड करके पैसे भेजना है तो इसी तरीके से आपको यहाँ पर पैसे भेज देना है। दोस्तों ये था छोटा जानकारी, जानकारी को अगर आपको अच्छा लगा लाइक Share Comment करना ना भूले।